कि हम बात कर ले हैं वह हैं सेंट्रल विजिलेंस कमिशन तो कर हमने नैशनल कमिशन्स पड़े थे से, स्ट, बेकवर्ड लासेज, नैशनल कमिशन पर चिल्डन, विमन, माइनॉर्टी, और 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 यही थे इसमें से कॉस्टुटूशनल कौन से हैं और स्टैच्चुरी कौन से हैं बताएए जो कल हमने कमिशन पड़े थे उन कमिशन्स में से कॉस्टूशनल कमिशन कौन से हैं किसको आप कॉस्टूशनल कमिशन बोलना चाहोगे किसको स्टैच्चुरी कमिशन बोलना चाहोगे सर्सक्राइब और बैकवार्ट क्लासेज वाला जो है वो कंस्टूशनल बोल्डी है ओके और बाकी बाकी का नाम भी नेशनल कमिशन है यह क्या है स्टैच्चुट्री बोडी स्टैच विवाड़ी इसका मतलब क्या हरे अरे अश्येज बताया है इसको एक्स्क्राइन याद क्रें किसी शरूत क्या है यह आद करनी कुछ है छोड़ी बता है और ने रिखा गया हो तो वो फॉट्टिशनल बोडी होगा जो बाद में रिटाइज कि आजया कि इस तरह सी बोडी कि भी आऊ सेक्ता है और अमेंडमेंट के तो उसे संधाम में डाला गया हो नहीं, BC Commission Original सर्दी स्टेट हाँ पारूल बताओ सर्दी स्टेट्च नहीं बारूली से होती है इसी एज अब आज नहीं हारी पारूल आपकी तू बने तू बने तू देखो दौनों में डिफरेंस एक ही है एक स्टेचू का मतलब क्या होता है स्टेचू का मतलब समझेंगे तो अपने आप यह सवाल का अंसर कर देगे बस एक शब्द इसलिए थोड़ा सा कभी इंग्लिश पे ज्यादा महनत क्या किजिए कहीं भी कोई शब्द आता है उसे इग्नोर मत करिये कम से कम जो की वर्ड से उनको इग्नोर मत करिये कौश्ट श्टेचू का मतलब करें समय में तो वाट इस स्टेचू लॉव कानून लॉव तो श्टेचूरी का मतलब जो कानून से बना हो जो कानून से बना हो और कौश्टूटूशनल का मतलब जो ये कौश्टूटूशनल का मतलब सम्विधान का मतलब तो सम्विधान होता है यानि कि जो सम्विधान से बना हो तो हमारे जितने ये बाड़ी जिनकी हमने बात किया और भी बहुत सारे एसे प्राब्धाम हो सकते हैं जिनका डारेप्ट मेंशन कि सीधा जिक्र Constitution में है तो ऐसी जितनी बाडी जिनके बारे में कि इनको बनाया जाएगा इनके दिए यह प्राब्धाम होगा उनका जो मूल origin है जो उनका अस्तित्व है वो Constitution की वज़े से आया तो वो सारी बोडी Constitutional bodies या Constitutional whatever तो उने Constitutional body तो यह जो पहले तीन Commission है SCST Commission और backward Commission backward Commission जब कि बाद में एड किया गया यह ध्याने की का backward class Commission यह बाद में एड किया गया यह तो यह तीनों के तीनों जो है समीधान के द्वारा समीधान में इनके दिए प्रावधान लगा हुआ है प्रावधान मौजूद है कि इस आर्टिकल के तहत एस सी कमिशन नेशनल कमिशन फॉर शुडू कास्ट बनाया जाएगा दूसरा नेशनल से जुडू ट्राइब कमिशन इस आर्टिकल के तहत ठीक है कौशा दोसो बासट त्रेशट था ना क्या अर्टिकल है एदा भग पूर होती है 338a 338 yes sir 338 के अमसार नेशनल कमिशन बनाया जाएगा तेट सकेन में क्या इस्ट कान एड थीच आर्टिक ठीक बता रहे हैं अ सब्सक्राइब करें नाशनल कमिशन पर स्ट और बैक्वर क्लास कटी थर्टी एट मुझे आर्टिकल याद नहीं मेरा चल जाएगा कि मेरे को पेपर नहीं देना आपको याद होना चाहिए कि आपका नहीं चल पाएगा यह द्यान रखिएगा 338 SC ST इनके नियए ये रामधान देता है ठाहिक कि आर्टिकल 338 of Constitution provides for the appointment of a special officer for scheduled cast and scheduled tribe who is changed charged with the duty to investigate all matter relating to safeguards for the scheduled श्रीव कास्ट तो ऑडिजिनली इस हमारे आर्टिकल के अंतरगत ही इस आर्टिकल में ही यह समिधान के अंदर ही यह प्रावधान रखा गया कि नैशनल कमिशन फ़र श्रीव का स्विडूर ट्राइब बनाया जाएगा अब बाद में 338 बी 338 बी समिधान में अमेंड करके ज पर बाद में अड़िया गया 138-19-19-19 is जिसके जरिये से national commission एर backward classes बनाया गया तो यह इचा मशुनै जो कमिशन है यह stature. यह constitutional commission आभ बभे खेसे माइनरुटी मैश्नल पॉब्सक्रम । मैचनल कमिशन इस पुर कानून के द्वारा कानून बनाया गया एक कानून बना कर उसको शुरू किया गया तो विस्टेचरि बॉड़ी है तो यह आपको ध्यान लगना होगा यह अधे स्वाल बहुत अलग-अलग प्रेट फॉर्म्स को पूछा जाता है कि के यह स्टेचरी है जहां भी स्टेचरी में या दौनों की अस्तित्व में फर्क भी हो जाएगा कल को अगर हमें लगता है कि नेशनल कमिशन फॉर माइनॉर्टी को खत्म कर देना चाहिए तो एक साधारण कानून के द्वारा पालियमेंट में उसको ले जाने की जरूद नहीं है साधारण कानून के द्वारा उसको क संटाया जा सकता है उसे मॉडिफाइ किया जा सकता उसे एक्सपेंड किया जा सकता परंतु अगरめて करिए को में को बद्राब करना तो उसके लिए आपको आपको आ परिवर्टा घरना हो गारा उसे अमेंड करना कड़ेगा य JEN दौनों में फंक्शनल जो ऑप्राइशनल क्य होगा जात है अब अगणी बादी जिसके अप बात कर सकते हैं यू है Centrel विजिलेंज कमिशन और है सेंटर्ल विजिलेंज कमिशन उन्रिस तो चोढ़ सट में बनाया गया के संथानम कमिटी के रिकमेंडेशन संतानम कमिटी है जिसका उदेश्ह था सेंटर-गोवाग मद्भारत के नदर जो विजिलेंज है करें अटिविटीन है उनको कैसे रोका जाए प्रेवेंशन आफ करप्शन के लिए के संथानम के द्वारत बनाई गई एक कमिटी के रिकमेंडेशन पर सी वी सी को बनाया गया एए ए उनिसो अठ्ठानवे में नइन्टी एड में सी वी सी को निकी चीफ विजलेस कमिशन को एक मैंबर कमिशन बना दिया गया जिसका अपना एक स्टेच्विश्वरी स्टेटस है पतार इसका एक लीगल स्टेटस है अब इसका इसका Consitutional स्टेटस नहीं है इसका एक स्टे है जो सीवी सी है विजिलेंस के लίए यानि विजिलन्ट होने का मतलब है करूप्शन के लिए सतर्खता है विजिल samma मतलब सतर्खता तो हम सतर्खता विभाग में यह इसका सीवीसी इसका एपेक्स बॉडी है एपेक्स इंस्टिटूशन है सीवीसी जो है विजिलेंस के लिए और यह किसी भी एग्जेकुटिव अथॉर्टी से इंडिपेंडेंट है किसी भी विजिलेंस एक्टिविटी को सरकार की किसी बी विजिलेंस एक्टिविटी को मौनिटर करने के लिए लिए किसी भी ओर्रणाइजेश्चन को एडवाईज करने के लिए प्लैन एक्जेकुट् रिव्यू और रिफॉर्म करने के लिए के कामकाज में किसी तरीकी के सुधार की आवश्यक्ता है तो उसको यह recommend करता है return complaint आगर किसी को आप को शिकायत है माली जी आपको corruption की शिकायत करनी है तो आप कहा करेंगे कहीं पर आपको लगता है कि corruption है कारण आप उससे बहुत ज्यादे दुखी है तो आप क्या करेंगे तो आप सेंट्रल विजिलेंस कमिशन जा सकते हैं अपने लिए उसकी शिकायत कर सकते हैं लिखित सिल्हा शिकायत में सकते हैं है ताकि उन आरोपों की उस करप्स предлож est. जाज किखा दिल्ली पुलिस Establishment Act है जिसके अंतरगस CBI का स्थित्व है ठेक दिल्ली पुलिस Establishment जो है जो CBI के Act or Prevention of Corruption Act 1988 इनके जो Offenses है इनको Super Indent करने के लिए उन पर नजर रखने के लिए CBC काम करता है सीवीची के एक सदस्य है और एक चेयरमेन होते हैं और दो इसके दो दो विजिलेंस कमिशनर होते हैं तो सेंट्रल विजिलेंस कमिशनर होता है और दो इसके विजिलेंस कमिशनर होते हैं तो यह कुल में लाकर तीन मेंबर बाड़ी है जिसमें एक सेंट्रल सीवीची होते हैं तो यह हमारे जो एंटी करप्षिन मेकैनिजम हैं इसका बहुत महत्पूर्म हिस्सा है तो हमारे जो जो सेंट्रल गौर्मेंट के अधिकारी होते हैं उन जितने और्गनाइजेशन से मंत्राल है उनमें घ्रष्टाच्यार को चेक करने का एक महत्पूर काम करता है यह सेंट्रल विजिलेंस कमिशन इसका जो अपॉइंटिमेंट है वह प्रेजिडेंट के द्वारा किया जाता है और रिकमेंडेशन आफ कमिटी इनका जो चुनाव होता है ताकि यह फजर रह सके तो इनके चुनाव के लिए कमिटी वराइ जाते है जिस इनका अप्मिनिस्टर और लोग सभा के है जो लीडर ऑफ ऑपोजिशन होते हैं इन तीन सजाथ्स्यों की होती है इन तीन सज़स्यों की शहमती किसे जो है इनका किया जा जाएंछा जिसको भी शुल न होता है उन को इन्की शएम्हती के बाद सुना जाता है कि सेंटर विजिलन कमिसेनर हैं और उनकी जो दो अन्य विजिलेंष कमिसिले हैं वो चार साल तक आपने जो जोगी उनको जब appointment होता है चार साल के लिए अपने काले भाग को अपने पद पर रह सकते हैं या जब तक वो 65 साल के हो जाएं दौनों में से एक चीज हो सकते हैं या तो maximum वो चार साल तक रह सकते हैं या 65 पर शी आई यू तक रह सकते हैं सेंटर विजलेंस कमिशन के appointment के बाद वो बाद में कोई office नहीं ले सकते हैं जो cvc होते हैं वो आगे कोई सकारी office में ले सकते हैं विजलेंस कमिशनर cvc का office ले सकते हैं सेंटर विजलेंस कमिशनर बन सकते हैं और उसके पास कर ने काहल को पूरा करने के बाद कोी और tenían का नहीं looking सकते हैं जो इनके रेजिग्नेशन सिविसी का वीसी का वो रेजिग्नेशन प्रेजिडेंट आफ इंडिया डिया जाता हैं और इनको मिस बीहवियर in capacity के आधार पर प्रेजिडेंट के द्वारा एक inquiry करकर सुप्रीम कोड की inquiry से हटाया भी जा सकता है यह हमारा हो गया Central Regilence Commission किसी को इसमें कोई और सवाल Central Regilence Commission हमारे देश में किसी की जाच करने के लिए अगर हमें करप्शन की जाच करनी है भश्टाचार की जाच करनी है तो भश्टाचार को जाचने का सबसे बड़ा और गनाजिशन जो एपक्स और गनाजिशन है वो है Central Vigilence Commission है ठीक है एक Central vigilance Commissioner होते है इसमें और दो Central Vigilence Commissioner होते हैं तो पूल मिला के तीन वामेंबर का Commission है जो देश में जो Central Government होती है ध्यार रखीए गा कि Central Government के Cases को देखता है State Government के Cases को नहीं देखता है तो Central Government के जो भी Offenses है जो Corruption की cateग्री में आते हुँ सब की जाजिये करता है कि आगे आगे बड़े इसके पास नेशनल लीगल सर्विस अथर्टी नालसा हमने परे दिन से बात कि कि हमारे देश में जो कानून की प्रिक्रिया है वो बहुत लबी है और महनी भी तो और आम अरे जो ड्युक्त में भी इसका जिक्र मिलता है कि हम अपने लोगों को सभी को नियाय देंगे और फ्री डीगल सर्विस इज्टेंगे यह हमारे अगर मुझे ठीकिया तो चाहिए तो उसी काम को पूरा करने करें कि अगर हमें नियाय तो नियाए देने का यह मतनब नहीं है कि बहजिघम नियाए दिने की नियाए के लिए कंदर करणा पड़った है को जाना पड़ेगा ऑन जाने के लिए कि अड़ीगा टॉट क्या लगेंगे कि और मैंकि निसे थे शी पइसा लगता Hank काफी सारा टाइम लगता है यह दौनाव चीजे अगर एक आम आदमी के बंचित आदमी के पॉइंट और विक से देखें तो उसके पैसा है और टाइम भी नहीं है तो उसे अपनी जीवी का कमानी है अपना लाइबली हुड कमाना है तो उसे जीवी का के लिए समय भी चाहिए तो दौनों ही उसके पास नहीं है तो इस तरह से वो नियाए से मरहूम रह जाता है नियाए उसको मिल नहीं बाता है उसके खिलाफ अगर कुछ गलत होगा भी तो भी उसे नियाए नहीं मिल पाता है तो उसी को एंशूर करने के लिए लीगल सर्विसिज अथॉर्टी एट 1987 बनाया गया यह एक एक ऐसा इंक्लूसिव लीगल सिस्टम बनाता है थापित करता है प्रमोट करता है जहां की सभी के पास फेयर और मीनिंग्फुल जिस्टिस हो टी कर दो हमारे वंचित समाज को यह समाज की वंचित इस्टों को ऐसा नयाय दिया जा सके बाइस सिस्टम लोक अदालत और और अल्टरनेटिव डिस्प्यूट रेजिलूशन में कहने बाद है तो हमें हमने बात की कि हमारा जो सिस्टम है हमारा जी नयाय प्रेक्रिया है नयाय की प्रेक्रिया है वो लंबी है और बहुत पैसास में खर्चा होता है और सभी पक्ष उसमें जो सर्का कि कुछ ऐसे तरीके बनाए जाएं जिते कानून की उतनी नंबी प्रिक्रिया ना चलानी पड़े साधा सिंपल प्रिक्रिया रहे थी तो ऐसी प्रिक्रिया को बनाया जाएगा गया है इस नालसा के जरिये जिसमें लोक अदालते हैं और क्योंकि जो कर्मेंशनल लॉव लीगल सिस्टम में उसमें तो सारा प्रोसीजर है यह करना पड़ेगा तो वह करना पड़ेगा उसे आप बाई-पास भी नहीं चाह सकें परन्तो ऑल्टरनेट डिस्प्यूट रिजिलूशन में कहने करना है आप कोई आदमें अपनी मुझती म कर दिया जनली लोग जो फ़ाइ-आर करते हैं शिकायद करते हैं तो अपने नुप्सान को बड़ा चड़ा कर कहते हैं भी कहता है कि हाजी मैं यह दो मानता हूँ आप से मेरा नकृसान हो गया है मेरी गंदी है और मेरा नकृसान जसी रजार रुपे का है वो थोड़ा घट का केश चलना चाहिए सारी प्रिक्रिया होनी चाहिए और उसके बाद जज साब को ये फैसला करना चाहिए कि एक्षेली में कितना नुक्सान हुआ और उस नुक्सान की दूसरा पक्ष भंपाई करें अब इसमें नुक्सान क्या है कि पहले तो इतनी लंगी प्रिक्रिया चले फिर वो हाई गोर्ट जाएगा सुपी वोर्ट जाएगा जिस से हमारे देश में लंबर अफ टेस्ट बढ़ते जाते हैं तो इसका क्या एक तरिका होता है कि हम लोग आपके बैठके कि हाया गलती हुई है वीबी कह रहा है कि हम अपने गलती मानता हूं मुझसे गलती हुई है और मैं इस पूरे प्रोसेस से बहार निकलना चाहते हूं पर मेरी गलती एक लाक रुपे की नहीं है मेरी गलती थोड़ी थोड़ी है छोटी है तो मैं इसको हर जाना देने को तैयार हूं वो कहता है कि ठीक है तो मैं 20,000 पर दे दूँगा आप मेरे उपर से केस हटा लो यह पक्षभी कहता है कि ठीक है यार इतनी लंबी कानूनी प्रिक्रिया पर कौन जाएगा मेरा नुक्सान होना था हो गया ठीक है अपनी गलती माल रहा है और कुछ कंपंसेट भी कर रहा है मैं एगरी कर लेता है और दौनों मिल जूब कर अपना फैसला कर दे पे जिससे वो लंबी क्रिया को खतम किया जा सकते हैं तो इसी तरीके का यह मेकैनिजम होता है जिनमें लोक अदालते हैं या जैसे फैमिली कोर्ट्स हैं डाइवर्स के बहुत सारे केसिज चलते हैं यह पत्ति-पत्नी है आपस में सो मत ठीक नहीं है अलग रहना चाहते हैं तो ऐसे बड़े सारे केसिज हैं जो हमारी अदालतों में चलते हैं तो उन सब को कैसे जल्भी त्वरित नियाय उनको तुरंत नियाय दिलवाया जाए इसके लिए एक काम करते हैं इसका एक हिस्सा है फ्री एंड कॉम्पीटेंट लीगल सर्विशिक और इसकाम भी कोई करता है वह होता है कि यह निश्व बिना पैसे का कम कीमत पर जो वीकर सेक्शन है उनको नियाय दिल्वा सकते हैं अगर अधी के पास केस लड़ने के लिए पैसे नहीं है तो वह यह न नालसा के दोरा उसको वकील मोहया कराया जाएगा जो नालसा अथॉर्टी है अचीफ जश्टिस ऑफ इडिया जो होते हैं वह पैटर्मींग चीफ रहते हैं भी प्रेटाइड या सर्विंग जजग होते हैं नौमिनेट किये जाते हैं वह एग्जेशिक्यूटिव चेर्मन पर इसके अधर मेंबर्स होते हैं वो अपने एक्स्पिरेंस व्वालिक्टिकेशन की आधार पर नॉमिनेट किये जाते हैं इन कंसल्टेशन विचीफ जिस्टिस आफ इंडिया की सलह से उनको नॉमिनेट करके इस पद्द के लिए रिक्रमेंट किया जाता है इसके अलावा ये एक मेंबर सेकेट्री बनाए जाते हैं इसमें इनका जो फंक्शन हैं का जो काम है वो है जो बज्जित तबके हैं वीकर सेक्शन्स आफ दो ससाइटी हैं उनके लिए एफेक्टिव और इकनॉमिक एकनॉमिकल स्कीम बनाई जाए ऐसी यूजना बनाई जाए जिसे जो गशेट कि लोग है उनको नियाय मिल सके लीगल सरिचीट उनको मोहिया हो सके हैं इन के लिए जरूरी काम किये तो इसे कुछ विशय होते हैं जो किसी के व्यक्तिगत नहीं होंगे परन्तों फिर विए वो बड़ा कंसर्ण है उधारन के लिए जैसे हमारे एंवायरमेंटल प्रोटेक्शन के कानून में अब एनवायरमेंट का जो नुक्सान है वो हम सब को होता है किसी एक को नहीं होता है तो इसके वज़े से हम उसके बारे में कंसर्ण नहीं है मैं ही क्यों शिकायत करूँ वह पर दुआ वो गारी बहुत दुआ फिला रही है वो फैक्टरी बहुत दुआ फिलाती है मैं क्यों शिकायत करूँ यह तो सभी को दुआ तो सभी को जा रहा है और सभी लोग कर वता ह इसे ही consumer protection है कोई दुकंदार है वो आपको चीट कर रहा है, minimum retail price को चीजे ना बेच कर, एक दोर रुपे महंगी बेच रहा है, अब मालों कोई दोर रुपे महंगी चीज बेच रहा है, आप दोर रुपे महंगी चीज के लिए अदालत नहीं जाओगे, पोर्ट नहीं जाओग करता है, उनके लिए भी इनालसा काद करता है, वो social workers को इस ठेत्र में train करता है, ताकि वो म्याय को प्रमोट कर सके है, लीगल services के case में वो research को प्रमोट करता है, हमारे जो fundamental duties है कि लोग जादे से जादे अपने मौलिक करतव्यों के ब्रती जागरूप बने और उनका बालन कर है, जैसे जो बाद मैं भी आप लोगों को insist करता रहता हूं, कि हमें अपने मौलिक करतव्यों के प्रती भी जागरूप बनना चाहिए, हली ऐसा नहीं होना चाहिए कि हम अपने मौलिक अधिकारों की बात करते रहे, कि हमें जी यह नहीं मिल रहा, हमें वो नहीं मिल रहा, ह पानुमी साहता के कारिक्रम है उनके लिए काम करता है ग्रांट इन एड देता है सोचल सर्विस इस्टिटूशन को ऐसी संस्था है जो इस शेत्र में काम कर रही हो उनको ग्रांट देता है पार कांसिल आफ इंडिया के साथ मिल कर ऐसे लीगल एजुकेशन सुपर्विजन इसको प्रमोट करता है यूनिवेस्टी दो कॉलेज और इंस्टिटूशन में लीगल सर्विस क्लिनिक जहां पर लीगल सर्विस को बढ़ावा दिया जा सके उनके लिए काम करता है वोलेंटरी सोशल वेलफर इंस्टिटूशन को सुपर्ट करने का काम करता है जो ग्रासूरूट लेवल पर शिवुल, चिवुल ट्राइब, वेबन, लूरल एंड अर्बन लेवल के लिए काम करने हो बढ़ावा है स्टेट अथर्टी beast तक पॉर्टी स्टॉन्स देग्न सर्विस कमिटी इन नहें के कामगों को आपस में कॉड़िनेटम सुकृंद कोर्ड लीगल सर्विश सम्मंद में इस기 씨가 करें जो इस मिनालसा के लिए सेट्रल अथरॉर्टी है शीपर लीगल सरिस कमिटी है कि इस्ते में कि चीफ जेस्टिस होते हैं। तो तो चनल लीगल सर्विस यह होग्या यह विया कि लीगल सर्विस अथर्टी गो है बी इस्टेट लीगल सर्विसंटॉर्टी gloss जिसमें की चीफ जेटिस कांव कई हएं हैं है इसमें रिटार्ड ज्ज ज़्ज या थे जो एक्जिश क्वान चैनुट की तार इह गॉणर के द्वारा दोर्णिट किए जाते हैं आधि शेकर्ट रिव होते हैं और जो इस्टेट लीगल सर्विस अथॉर्टी इसके अंदर में जो साहता के लिए हाई कोड लीगल सर्विस कमिटी होती है थीयKenंप कोड एसके अलावाट तीसरे सतर पर बीगत कर्राज कर रहे हैं लागसा नेश्णल लीगल सर्विस जरुब्स नखी है जो ..पिस्टेट लीगल सर्विस अथॉर्टी इनट्रिक के लेवल पर भी यह काब करते हैं और स्टेट गौर्मेट इंत। करती है चीफ जस्टिस ऑफ हाई कोड की सलाह के साथ जिसमें की डिस्टिक जजज इसके चेर्मेंट बनते हैं कि अन्य सदत से अपनी एक्पिरियंस क्वालिफिकेशन के हिसाब से और चीफ जिस्टिस की राहे के अनुसार नॉमिनेट किये जाते हैं सिकुंण इसकेटरी और इस्टिक अथर्टी बनाए बढूं टूर यह तीन इसकर पर यह काम करते हैं और focus पर अविस्टिक अथर्टी है कि हरे एक झेग अथर्टी का यह काम मोगा कि जो भी उनको डेलिगेट की क्लिक है पावर जैसे कि तालुक लीगल सरिके के साथ पुरषव करना जो अदल अधिय क्लीने शिजिज को प्रॉपोत करना और इसके बाट कम शोक लिबल शोक दिपने काम करता है यह हमारा नालसा का बेसिक इस्टक्चर हो गया नालसा हमारा चार लेकल पेथा काम को था है फिर फॉरिटी च्रीड दीगल गटारी और अज़ुमें तालोग लीगल सर्विस होता हुश इसके अंदर में फिर पढ़ते हैं हम लोग अदालत लोग उडालतों के लिए यह फ्रेम्वर्ट है या छो डालोकि आ लावल की जो जो की की यह हर एक उसके साथ में कर यह जो ओक्तों स्रेवrist करuleं के जो अथार्टी यह सुप्रीम कोड लीगल सर्विस कमीटी के साथ मिलकर या तालुक लीगल सर्विस्ट कमीटी के साथ मिलकर लोग अदालतों का आयोजन करवाती है जिसमें कि सर्विंग या डिटायर्ड जूडिशियल ऑफिसर उसके सदस्य होते हैं जो लोग अदालत का जो जूरिडिक्शन है वो यह तै करना है जूरिडिक्शन को तै करना और एक कॉंप्रोमाइस सेटलमेंट दौनों कोफिश के बीच में एक सेहमती के लिए एक सेटलमेंट के लिए बात करना जिससे कि उस डिस्प्यूट को किसी भी पैंडिंग डिस्प्यूट को सुलजाया जा सके है यह यह और ऐसा कोई भी मामला जो इसके जुडिक्शन में आता हो कि लोग अदालत के सेटलिक्शन में आता हो आई के जैता हूं इसके दूसरे और नन आंतार लेक्र आ देंड़ी चैनल सब्सक्रााइब यॉर्ट को था तारीयो फैनल है यॉल्थ Shot ने लोग कादालत नहीं सुन सकती है और उन में समझाता नहीं करवा सकते साधाराण तरीके के जो केसिज हैं नल्य की लिए काम कर सकते रहां की वर नहीं हम समझाता कर वाजेते जैसे serious cases में non compoundable cases में अगर समझाता हो तो क्या दिकत है दो पक्ष है बहुत करके यह आम घड़ना है कि रेप कि रेप के cases में दौनों पक्ष किसी बज़े से लड़की किसी भी कारण से महिला है वो अपनी शिकायत को वापस करें चाहती है तो उसको जब केस आगे चल रहा है तो उसको शिकायत वापस लेके से वो अलाउट नहीं है क्यों नहीं होता ऐसा क्यों वो लड़की और जो जो है वो सब जाता कर लेते किसी तरह से तो मैं क्या शिकायत होने चाहिए तो वो नहीं करने देते हैं वापनों एक रेप केस हुआ और वो कहें कि ठीके मैं आप एक लात रुपए का हजाना देने को तयार है तो क्या करना चाहिए गरीब परिवार की लड़की है और वो हुआ हुआ कि ठीक मैं एक लाग रुपए देने के लिए तो समझाता कर लेना चाहिए कर लेना चाहिए कर दो कर दो कर दो कर दो नहीं अच्छा दस लाग दे तो पर तो फिर वो खरीदा जा रहा है ना जो इसके साथ ऐसा हुआ है जो विक्तिम है उसको इसको करेक्ट करेक्ट करीदा जा रहा है तो यहां पर बेसिकली आइडिया यही होता है कि जो अपराद है ठीक है अपराद को आप खरीद नहीं सकते हो जो अपराद है नंबर एक दो पात यह है कि इन डेज नोट मीं कि वह विक्टिम अगर मालों विक्टिम तैयार हो भी जाए ना मान देते हैं एक सिच्वेशन है कि दस लाग रुपे दे रहे हैं और विक्टिम कहती है कि ठीक है जी मैं अच्छी भाग कराब है दस लाग रुपे में लिए भाट जो है मेरी जिल्दी अची हो जाए तो ऐसे केस में अगर विक्टिम भी तैयार हो जाए तब जा करना की और उसमें क्या दोश्य है लिए अच्छी अच्छी ने करें तो पता है कि मेरी आर्थ का परिशानी है इसमें तो फिर कोट का टाइम वो बेस्ट हुआ ना अब चलो पेस्ट माथ भूआ तो हुआ ठीक है कम तेकमी केस को कब होगा अब ध्यान रखेगा इस अंदर में मैंने आप लोगों कुछ बात पहले भी वादाई हुई हो इस ध्यान रखिएगा कि कि इस संदर में हमारी चर्चा को इसके लौग वो घ्यान रखिएगा बस कि केस किसके अने इस्ट है कि पताईए सवाल को जोग मुझे आपने मूं से चाहिए मनली जी एक हाइपोथाटिकल सिच्वेशन है हाइपोथाटिकल नहीं बहुत भरत देश में तो बहुत आम हुपी रहती है एक अपराधी है उस अपराधी ने किसी पहला कारण किया और बाद में केस्वेस हुआ उ उसको प्रस्ताव देने ना है ठीक है आप ऐसे लेलो और आपने केस को वापस लेलो या समझाता करो तो ऐसे मैं इस चीच को समझाता को कैसे देखा जाना चाहिए क्या यह समझाता किया जा सकता है अगर लीजली देखें तो इसे कैसे देखा जाएगा कानूमी तौर पर कानूमी तौर पर मैंने आपको भी बताया था कि इस तरीकी के जितने क्रिमिनल केसिस होते है वो होते है स्टेट वर्सिस जो भी एक्षिंस ने पर इसमें यह विक्टिम नहीं आ दिया शुज़ित्ट मविक्टिम अपना केस मीफिश में लड़ती है स्टेट लड़ता को मर्ड़र का केस को स्टेट लडब अपराद हुआ है वह इस महिला के खिलाफ तो हुआ ही हुआ है पर यह overall पूरी society के खिलाब है जो आपने एक बात कहीं न इससे और बढ़ावा मिलेगा वो exactly यह बात है हमें यह अपराद ऐसे लगते हैं कि rape का अपराद यह murder का अपराद यह व्यक्तिकत अपराद नहीं होते हैं यह होते किसी व्यक्तिकत अपराद नही होते हैं यह अपराद सामुरिक हैं, यह हमारी समाज के साथ होते है, समाज के खिलाब होते हैं यह अपराद, जो रेप हुआ वो एक लड़की का नहीं हुआ है, आपके did περιगने में हुआ और दियर जो society में एक नियम बनाया गया है, एक गूल बनाया गया है कि कोई भी किसी इसक के पिजिते से साथ ऐसा नहीं कर सकता। तो आन्म एक लिथ नीयम बनाया अब वो नियम एक वेक्टी एन तोड़ा है। तो जब मुशंभा में और अपराद को एक व्क्ति के खिलाब देखते हैं तब हम एक सोच सकते हैं कि इसके लिए ये समझाता हो सकता है परंतो एक्चुली में अपराद हो उस लड़की के खिलाब केवल उस लड़की के खिलाब नहीं है पूरे समाज के खिलाब है उस समाज का जो बनाया गया नियम है उटके खिलाब है समाज ने जो तया कि हम लोग यह चीज नहीं करेंगे तो वह उस नीयम को तोड़ रहा है जब ये कोई ऐसा इस नीयम को तोड़ता है तो यह अपराद उस समाज के पर्दी और जब समाज जो है क्या वह समाज को खरीद सकता है 10 लाग उनपे देखं़ देश को आज को है कि 10 ल भारत उससे कहीं ज्यादा मजबूत और यही कारण होता है यह केसिस इंडिया या गौवर्मेंट इसको लड़ती है कि के अपराज जब होगा तो केसे ते सुना जाएगा उत्तर नुदेश सरकार वर्सिस फलाना नहीं तो यह विक्तिों के भीतर नहीं होता है सरकार के और स्टेट इस केस को लड़ता है क्योंकि अब रात सुसाइटी के हमेंज होता है तो जब सुसाइटी के हमेंज हुआ है तो सुसाइटी तेह करेगी क्या इस केस में उसको वो हर जाना देके छूट सकता है तो सुसाइटी में इस केस में किया है कि मैं ही हर जाना देक पराद को होते हुए देखा है वो उसकी साक्षी है, वो उसकी गवाह है, अब रात हो तो स्टेट के में इस हुआ है, सुसाइटी के में इस हुआ है, वो विक्टिम तो केवल उसकी गवाह है, तो उसकी है तो उसकी है तो गवाह की जैसी है, कि वो गवाह के तोर बताग कर रही है, तो इस कानून का इस बहुत साथ कहा कि वही जब भी ऐसा होगा अगर ऐसे समझाते होने लगेंगे तो इस तरीके के अपराद को बढ़ावा मिलेगा अगर दस लाग रुपे दे कर वो छूट सकता है तो उसके पास तो हो सकता है कि का आज के टाइम में ऐसे लोग बहुत सारे हैं जिनके पास सैक् कोई ना कोई रेप कर सकते हैं और रेप करके फिर वो उसको भी दस लाग रुपया दे देंगी तो उस चीज़ को हटाने के लिए इसको रोपने के लिए इस चीज़ को रखा गया है इसको समझा गया है कि कानून का एक basic principle है कि अपराद राज्य के खिलाव है ना केवल किसी व्यक्ति के खिलाव कि के तुछ जो लोग क दालते होती है इस तरीके के जो non compoundable offences होती है उन non compoundable offences को को कई यह समझाता नहीं करा सकते उ सामाने चीज़ों के लिए समझाता करा सकते हैं किसी को किसी चीज़े जमिन जाएजात का जगड़ा है तो ऐसे इस तरीके के cases में वह सम्झाता है परिवार के जगड़े हैं जो अपराद राज्य के खिलाप नहीं है तो ऐसे केसिन में वो विटनिस को बुला सकता है हमको संबन कर सकता है उनको एक्जामिन कर सकता है उनके डॉकुमेंट्स की ज्याज कर सकता है एविडेंस को प्राप्त कर सकता है जो भी साक्ष तो इसके फैसले होते हैं. इनके फैसलों को Award बोला जाता Awards Of लोकाडालत, तो अगर लोकाडालत में कोई फैसला दिया, कोई Award दिया, तो उसकी हैसियत एक Civil Court के Decree जैसल होगी. कि एक Civil Court ने एक आदेश पारिद किया है, तो उसकी यह बराबर उसकी हैसियत रहेगी जो लोक अदालत के फैसले होंगे वो दौनों फक्षांपर सभी फक्षांपर फाइनल और बाइंडिंग होंगे और इसके खिलाब किसी दूसरे कोर्ट में सुनवाई नहीं होगी तो यह लोक अदालत का हमारे देश में काम आगे बढ़ते ह है एक बोड़ी है जिसका नाम है Quality Council of India Quality Council of India 1997 में बलाई गई जो हमारे Industries के association है जो अध्योगिक Association है । उनके द्वारा यह Quality Council of India बनाई गई जिसमें इसकी फुल फॉर्म है एक्सोशियेटेड चेमबर आफ कॉमर्स एन इंडिस्ट्री आफ इंडिया तुसको ना पताओ तो लिख रहे ना CII that is Confederation of Indian Industry और FICCI that is Federation of Indian Chambers of Commerce and Industry की तो यह तीन बॉडीज है इन्होंने मिलकर एक सेट अप बनाया इन्डिया के साथ मिलकर जिसका नाम है Quality Council of India उद्देश यह है नेशनल एक्रेडेशन इस्ट्रक्शर को बढ़ावा देना और quality को promote करना भारत देश में products की जो quality बनाई जाते है जो खमान बनाए जाते हैं बहुत अच्छी quality के नहीं होता है यह बहुत शिकायद एक टाइम में मेड इन इंडिया जो है घटिया क्वालिटी की चीजों के लिए एक एग्जामपल भी बन गया था जब यह बनाया गया था तो उस चीज को तोड़ने के लिए और इंडेस्टी जादे अच्छी से अच्छी चीजों का निर्मान करें उसके के चीजों को जो हमारे उतुपादन है उसको और भीतर किया जा इसका अडिनीर्स्ट्रिटिव कंड्रोन इंडेस्ट्रिय पॉलिशी एन प्रॉमोशन मिनिस्ट्री औपॉमर्स और इंडेस्ट्री के पास मिनिस्ट्रीशान में डेकर है करिफुर्डविशनल बोड इसका बोर्ड है जो ओवर आल इसके लिए विजन इसका ले आउट तै करता है और इसको सुपोर्ट बिलता है डिपार्टमेंट अफ इंडिस्टियल प्लानिंग एंड प्रोजेक्ट के द्वारा इसका उदेश है क्वालिटी मैनेजमेंट स्टेंडर्स को बनाना स्टैटिस् प्रोग्राम जब मैं शब्द बोलाओं जिसका क्या मतलब है अक्रेडेशन का मतलब क्या मतलब हुआ क्या मतलब हुआ कि उसकी एक क्वालिटी को एंश्यूर करना कि वह क्रेडिबल है ठीक है उसको एक अक्रेडिटेशन का सर्टिफिकेशन देना कि हां यह जो समान आप इस कंपनी का अगर समान देंगे जैसे आपने दिखा होगा आप समान खरिकते समय आई या अलग-अलग तरीके के मारकाज देखते हैं क्यों देखते हैं या कंपनियों के नाम देखते हैं तो कि आपको भरोसा है कि यदि यह इस कंपनी का है या इस मारका से लगा हुआ है तो इसकी क्वालिटी निश्चित रूप से बहतर होगी तो यह एक प्रकार का अक्रेड है जिसमें कि इंटरनेशनल स्टेंडर्स को लिया जाए सर्विस सेक्टर में जैसे एजुकेशन हल्थ केर एंवार्मेंट प्रोटेक्शन गवर्नेंशन सेक्टर इन सब पर यह लागू हो सकता है यह हमारे कंजूमर को एंपावर कर सकता है तो डिमांड क्वालिटी कि यह क्वालिटी इस प्रोड़क्ट की अच्छी है और सप्लायर्स के उपर एक प्रेशन भी लागू इन्पोस कर सकता है तो यह हमारे consumers पर एक के empowerment के लिए काम करता है Quality Council of India अब है Competition Commission of India Competition Commission of India Competition Act 2002 के बाद बनाया गया इसने रिप्लेस किया MRTP Act 1979 को कि इसने रिप्लेस किया MRTP Act 1979 को SBS रागवन कमिटी के recommendation इससे पहले होता था Monopoly and Restrictive Trade Practices तो यह एक ऐसा कानून था Monopoly and Restrictive Trade Practices Basically competition का idea business में यह होता है कि हमें अपने बाजार को free market बनाना है अगर हमें बाजार का विकास करना है अगर हमें economy develop करनी है तो हमें मुक्त बाजार की स्थापना करनी होगी तो इस मुक्त बाजार को बनाने के परन्तु वह एक्ट कहा जाता था कि वह काफी हार्स था वह ज्यादा धंड कारी था उसमें किसी भी दूसरे व्यवसाय को आगे बढ़ने का मौका नहीं था क्योंकि ठीक है monopolies नहीं होने चाहिए trade restriction नहीं होने चाहिए परन्तु competition होना चाहिए अगर competition नहीं होगा तो भी हम आगे नहीं बढ़ पाते हैं हमारे आगे बढ़ने के लिए बाजार के अंदर में competition का होना अनिवार रहे है तो उस competition को encourage किया जाए कि competition रहे competition में कोई सब्सक्राइब नहीं है पर monopolies को खत्म किया जाए तो इसका अधिकार था कि सभी anti competitive agreement एक बाजार में चार व्यपारी है चारों व्यपारी आपस में समझाता कर लेते हैं कि यह समानकौम इतनी किमत से जादे नहीं बेचेंगे तो यह इस से कम नहीं बेचेंगे तो यह एक anti competitive agreement आपको अगर आपस में मिल जूर कर इस तरीके से मार्केट में मोनोपॉली स्थापित करके बाजार कौर करेंगे तो वह बहुत abusive हो जाएगा towards the consumer किसी भी तरीके से जो बड़ी कंपनिया हैं strong कंपनियां हैं वह weak कंपनियों को weak organization को dominate करने की कोशिश ना करें अपने पैसे के जरिए जैसे एक समय जूयों ने किया इसके अपनी चीजों को बहुत सस्ती दामों पर दे दिया जिससे सभी लोग जूयों में चले गए तो यह एक प्रकार का मतब एंटी कॉंपुटिटिव तो नहीं का गया इसको परन्त एक तरीके का गरत व्यापारिक तरीका है इसके करनावा merger और acquisitions को regulate करना एफ ही का काम है ऐसी प्रैक्टिसीज को जो competition को नुक्सान पहदाने वाली प्रैक्तिसीज हैं उनको रोखना जारक में कॉंपुटिशिं को प्र्मोट करना जार में कंज्युमर के अधिकारों को पिंमोट करना और freedom of त्रेट को एंशुर करना यह सब काम हमारे का Mr. मिदिश के इसके सदस्य इसके शंस्य इसके सदस्य होते हैं और bet four said कि छह अन्य सदत से हो सकते हैं इसके अंदर कम से कम दो और ज्यादे से ज्यादा है छह सदत से इसके अंदर हो सकते हैं इनका सेलेक्शन चीफ जिस्टिस ऑफ इंडिया सेकेटरी इन मिनिस्ट्री आफ कॉर्पेट अपेयर सेकेटरी इन मिनिस्ट्री आफ लाइंज जिस्टिस इनकी राय पर, इनकी एक कमिटी होती है, उनकी राय पर इनका चैन होता है, इनके पास special knowledge होनी चाहिए, experience होना चाहिए, international trade, economics, business, इन सब का विशेश अनुभव होना चाहिए, the chairperson and the membership world office, यह अपने पांस साल के लिए अपने इस office में रहते हैं, कि कि एक बाद चुन दिये जान के लिए काम कर सकते हैं, इनको central government एक notice देकर इनको remove भी कर सकती है, अगर competition cases, competition commission के cases की, जो सुनवाई है, वो competition appellate tribunal के द्वारा की जाएगी, अगर आपको competition commission के किसी भी case से कोई शिकायत है, तो आप उसके appeal के वर, यहां competition appellate tribunal में जाके कर सकते हैं, आगे बढ़ते हैं, अगला इसी से जुड़ा हुआ है, food safety and standard authority of India, भारत के अंदर में food fosy, food safety and standard authority of India, 2006 का, यह 2006 का act है, food safety and standard act, जो कि ministry of health and family welfare के तहत काम करता है, इसका mandate है, कि यह जितने भी खाने पीने की चीज़ें हैं, जो भी चीज़ें हम consume करते हैं, food के तौर पर, उनकी quality को ensure करें, उनके लिए एक accredition certificate, वो जो quality certificate को दिल लवाय, accredition of certification, जो ऐसी labs को यह चुनता है, ठीक है, और ऐसा mechanism develop करता है, जिससे की food quality को ensure किया जाए, सरकार को scientific और technical advice देता है, center government, state government को, policy और rule बनाने में साहता करता है, जो भी food safety और nutrition से संबंदित, और adulteration से संबंदित, what is adulteration? मिलावट, ठीक है, खाने में जो मिलावट है, उसके के खिलाब एक काम करता है, food consumption से संबंदित, डाटा को एक खटा करता है, food के जो अलग-अलग हिस्से हैं, उनका कोई biological risk है, उसको जानने की कोशिश करता है, देश भर में एक information network बना देता है, जिस से की food safety को पुरे देश में जानकारी जगा जगा पहुं सको, जो FSSIE है, इसमें chair person के अलावा 22 और सदस्य हो सकते हैं, जिसमें एक तहाई सदस्य है, women होने चाहिए, जो appointment है, वो center government, जो भी food science के चेतर में अच्छा कर रहे हैं, उनका appointment करता है, इनका कार्यकाल तीन वर्ष का रहता है, और यह eligible होते हैं, री appointment के लिए अगले तीन साल के लिए, 65 साल के बाद chairman इसके office में नहीं रह साथे, तो यह हमारे कुछ important bodies थे, जो हमारे देश में काम करते हैं, इसके बाद हम कुछ schedule जो हमारे सम्मिधान के अलग-अलग schedule है, वैसे हमने जगे जगे पर इनकी बात की है, पर फिर भी एक जगे पर इकटा करके, अगर हम इनकी जगे करें तो, अगर मुझे schedule one देखना है, वैसे हमने सम्मिधान के article, सभी लोग articles, part, chapter, part, part के अंदर chapter, chapter के अंदर articles, इनको याद कर लिजेगा, वो मने पहले भी पहली class में बोला था, उसके बाद schedule कर लिजेगा, जैसे schedule one है, schedule one हमारा cover करता है, हमारे राज्यों के नाम और union territories के नाम उनका जो छेत्र है, उसको उसका जिक्रफ में मिलता है schedule one में, कि भारत क्या है, भारत के जो विभिन राज्य और union territories वो कौन-कौन से है, उनके नाम क्या है, उनका या क्या है, वो सब हमें मिलता है schedule one में, Schedule 2 हमें देता है जो salaries and emulments जो तंखाए हैं हमारे constitutional dignitaries की जैसे President, Governor, Speaker, Deputy Speaker of Lok Sabha, Chairman, Deputy Chairman of Rajya Sabha, Speaker, Deputy Speaker of State Legislative Assembly, Legislative Council of India, Supreme Court, High Court Judges, CAG तो जो constitutional dignitaries हैं उनके वेतन वगएरा के बारे में जानकारी है हमें Schedule 2 से मिलती है Schedule 3 संबंदित है हमारी जो शबत ली जाते हैं कि हम किस चित किस तरह की की शबत लेंगे जब को व्यक्ति मिनिस्टर बनता है तो हम देखते हैं साथ दूर्ट से एक तपक लेता है तो वो जो शबत है वो कहा मिलेंगी हमें वो आर्टिक शेडियूल 3 में मिलेंगी Schedule 4 संबंदित है Allocation of seat in council of state यानि कि राज्य सभा में किस राज्य के पास कितनी सीटे हैं उत्रप्रदेश के पास कितनी सीटे होंगी राजिस्थान मद्ध्रदेश में कितनी सीटे होंगी राज्य सभा की वो सब का अगर हमें जानना है तो उसके लिए हमें Schedule 6 देखना पड़ेगा तो Schedule 4 सब्सक्राइब चार में जो distribution of seats of राज्य सभा है वो मिलता है Schedule 5 में Administration and Control of Scheduled Areas and Scheduled Tribes मुने पहले भी आपको बताया था कि Schedule 5 में Scheduled Areas and Scheduled Tribes इनके जो Administration and Control है उसके बारे में जानकारी मिलती है कि Schedule Areas कौन से हैं उन्हें कहते चला जाएगा और Tribes Advisory Council इसके बारे में Schedule 5 में जिक्र मिलता है Schedule 6 है जिसके अंदर में Administration of Tribal Areas in States of Assam, Meghala, Tirpura and Majoram A.M.T.M. A.M.T.M. असम, Meghala, Tirpura, Majoram इनमे जो Tribal Areas है उनका Administration कैसे होगा और वहां पर District Council, Regional Council कैसे काम करेंगी इसका जिक्र हमें Schedule 6 में मिलता है Schedule 7 जो हमारे List है, जो काम का विभाजन है हमारे देश में की Union List में क्या चीज़े रहेंगी Union के छेत्रा अधिकार क्या है? State का छेत्रा अधिकार क्या है? Concurrent List क्या है? मतला कानून बनाने के concern में संसर्थ की और जो विधान सवा है राज्यों की उनकी क्या-क्या समता है Schedule 8 है जिसमें हमारी 22 भाशाओं का जिक्र मिलता है इसके बाद Schedule 9 है यह बाद में एड किया गया Schedule 9 पहला Amendment था और इस Schedule 9 के जरिये से ऐसा स्कोप रखा गया कि यह इसकी background है कि इसको क्यों लाया गया जो हमारा पहला Amendment था उसने Schedule 9 को इंटर्यूस किया समिधान का जो पहला समसोधन था वो यह ही था Schedule 9 को लाना और यह Article 31 A, 31 B Article 31 क्या है Right of Property Right of Property ठीक है तो जो Right of Property उसमें Fundamental Right हुआ करता था Right to Property के अंदर में दो Article 31 A और 31 B जिसका उदेश है था कि यदि जमीदारी के संबन में कोई कानून बनाया जाएगा तो इसे किसी Court of Law में चैलेंज नहीं किया जा सकता तो यह जो Schedule 9 जो है एक विशेश Schedule है जो यदि कोई कानून यहां रखा गया है तो वो Judicial Review जो Supreme Court की जो शक्ती है Judicial Review की कि वो किसी भी कानून का संभिधान के किसी भी हिस्से का अगर कोई भी अमेंडमेंट लाया जाता है कोई कानून लाया जाता है उसको री एक्जामिन कर सकती है यह देख सकती है कि क्या यह कानून जो है नियाय सम्मत है हमिधान सम्मत है तो यह शेडूल नाइन है जिसके अंदर जो कानून रखे गए है वो कानून इस Judicial Review के प्रोसेस से बाहर निकर जाते है यानि कि यदि कोई कानून इहां मेंचेंड है तो उस कानून को को फंडान को कोट फ्लॉग चैलेंज नहीं किया जातकता इवन दो दे वाइलेट फंडामेंटल राइट्स को वाइलेट कर रहे हों सब्सीं को अधिस्ट नहीं जा सकते यह इसका वह कारण कि अधो दोजार साथ में इससे संबंजित स्टेटस को बदा गया था उननी सो तेटर के बाद यह कहा गया कि जो समीस में इसके अंदर जो भी उननी सो तेटर के बाद जो भी शुदिन माइन में एड होगा उसे जुदिशन रिव्यू किया जा सकता है सुप्रियम कोट उसको रिव्यू कर सकती है अगर वह बेसिक इस्ट्रक्चर को कि केशवा परणि भारती केश में कि बेसिक इस्ट्रक्चरण डॉक्तराईंग refugee और यह कहा गया कि संसस्त के पास्य शक्ती नहीं है जो हमारा समीधान सकता है उसके बैसिक इस्ट्रक्चर को चेंज कर सके तो इसलिए कि वह उसको नहीं चेंज कर सकते तो अब जो है आज सी समय में इसनिति यह है कि कोई भी कानून जो बेसिक स्ट्रक्टेर को जो मैं सो थे करता है तो अब ही के समय में जो जुडिशन रिव्यू है वो नौवे शडूल का जुवीशन रिव्यू हो सकता है उने सो त्याटर के बाद के के से शडूल 10 है जिसमें डिफेक्शन के लिए कानून आज़ा डिफेक्टों करना मतलब दल बदलने को डिस्करेज करने के लिए भारत में डल बदलने को बहुत प्रेविलेंट चीज है अ हो कि दूर्प खी डिफेक्शन को डल बदलने को डिश epsilon कर दिया गया कि अगर आप ड्ल बदलते हैं तो आप डिस्कॉलिफाइं हो जाएंगे वो इसके शडूल 6 में परिस्तितियां दी गई कि किस-किस परिस्तितितिय में आप डिस्क्उालिफाइं हो जाएंगे जडी आ पंचायत की शक्तियों को कि क्या क्या काम होगी उनको यहां पर सेड्यूल 11 में किनवाय गया और 73 वे इसमें पंचायती राज को इंट्रिऊस गिया उसमें यह एग्यारवा सेड्यूल बनाया इसी तरह बारवावा सेड्यूल है चोहतरवे amendment के बाद आया जिसमें municipality की शक्तिया कि municipality के क्या क्या काम होंगे तो जैसे state list है central union list है state list है concurrent list है ऐसे ही ये list बनाएगे अब हमारे देश में कुछ महत्पूर्ण amendment जो समय समय पर आयते रहे हैं पहला amendment act जैसा अभी हमने थो जिर पहले बात किया पहला amendment act आया जिसने नौवे schedule को introduce किया और यह कहा गया कि यदि कोई कानून नौवे schedule में होता है तो ऐसा होने पर भी कि यदि वो fundamental right को bridge करा राओ उसे वालेट करा राओ तब भी विक्ति उसके खिलाफ सुप्रिम पोर्ट यह हाई पोर्ट में नहीं जा सकता उसके खिलाफ वो वाइलेट करने के बावजूर भी वहां पर नहीं जा सकता यह प्राद्धान नौवे schedule का प्राद्धान रखा गया और गित आ गया कि जो भी इन चीजे 9th schedule में होंगी वो जुडियूशल रिव्यू से बाहर रहेंगी उन पर जो हमारा सुप्रिम पोर्ट है वो जुडियूशल रिव्यू एक्सराइज नहीं कर सकता है इसके अलावा तीन और नए रेस्ट्रिक्शन एड किये गए आर्टिकल 19 में जो फीडम ऑफ स्पीच और एक्स्प्रेशन है इसमें कुछ ग्राउंड ऑफ रेस्ट्रिक्शन जैसे पॉब्लिक और प्रेंट्री रिलेशन विद पॉरन स्टेट एंड इंसाइट्मेंट वे यह सब शब्द एंड किये गए यानि कि जो हमारे जो आजादी थी प्रीडम एंड स्पीच और एक्स्पेशन इसको सीमित किया गया पहले अमेंडमेंट के द्वारा फिर सात्वां अमेंडमेंडमेंट है इसमें राज्यों को जो पहले चार केटिग्री में बाटा गया था पहले राज्ये चार कैटिग्री में A, B, C, D राज्ये बनाए गए थे उस क्लासिफिकेशन को कत्म करकर स्टेट री और्गनाइजेशन एक्ट आया था उस स्टेट री और्गनाइजेशन एक्ट के जरिये से भारत के अंदर में 1906 में 14 राज्य और 6 यूनियन टेरिटरी ब 21 आमेंडमेंट एक्ट इसके अंदर आठ में शेडूर में लेंग्विज वाले शेडूर में सिंधी भाषा को एड़ किया गया 42 आमेंडमेंट एक्ट इसको हम एक मिनी कॉंस्टिटूशन दोते हैं जिसे सोयन सिंग कमिटी के रिकमेंडेशन पर लाया गया था इसमें काफी सारे परिवर्दन किये गए नए शप्डों को एड किया गया तीन शवी सोशलिस्ट सेक्विलर और इंटेग्रिटी शप्ट को एड किया गया फंडमेंटल ड्यूटिज जो कंसेप्ट है बुलाया गया प्रेजिडेंट को बाउंड किया गया क्यागनेट की ज केट और जो अन्य ट्राइविनल्स हैं उनको इंट्रड्यूस किया गया इस स्वांसिंग कमिटी में जो लोकसभा की सीट्स है और स्टेट लेजिस्ट्रेटिव की असम्बली की सीट है उन्हें उन्हें सो एकत्तर के सैंसर्स के आधार पर बांध दिया गया तो जो नंबर प्रिंसिपल से एड किये गए जिसमें है इक्वल जेस्टिस फ्री लीगल एड का यहीं मैं किया रहा था कि यह यहां पर मौनूब है जिन नाल्सा है वो इस डिरेक्टिव प्रिंसिपल प्री लीगल एड के आधार पर रख्टा गया एन पार्टिसिपेशन ऑफ वर्कर इन मैनेजमेंट ऑफ इंडिस्ट्री एंड प्रोटेक्शन ऑफ एन्वार्मेंट फॉर्ष्ट एंड वाइड लाइड यह कुछ नए डिरेक्टिव प्रिंसिपल इस अमेंडमेंट के द्वारा जूड़े हैं फैसिलिटेटेटिट अपनेशन ऑफ नेशनल अमर्जेंसी ठीक है इस सभीधान संशुदन के द्वारा देश के अंदर में देश के एक हिस्से में कुछ षिसों में नेशनल अमर्जेंसी गोचिट किये जाने को वो सब्राइब कि कुछ इस्से में भी सभी जरूरी महीं है कि पुरे भारत में नेशनल अमर्जेंसी कुछ पिए यह मैं औरshow र लिश्ट से कंकरेंट लिश्ट में मूग किया गया थीक है वो थे एजुकेशन पहले एजुकेशन स्टेट सब्जेक्टा उसको फॉरेस्ट प्रोटेक्शन आफ वाइल लाइफ वेट अन्मेजर अड्मिनिस्टेशन अफ जस्टिस कॉंस्टूशन एंड और ऑगनाइजेशन फज्ट लिश्ट में लाइगा यह सभी वो किशह थे जो पहले इस्टेट लिश्ट में हुआ कशनु को वहां से उठाकर सेंटर के लिश्ट में लाए गया जिससे की सेंटर आप उन पर कानून बना से चावालिष को अमेंडमेंट एक 2078 में इसने जो है जो ब्यारीष से संसोधन में जो बंदाव लाए गए थी उनको परिवर्तित करिया वापस रिवर्ट करने की कही सारे चेंजिस को रिवर्ट करिया उचको रिवर्ट नहीं भीशा या कुछ को मॉडिफाइब करके एक्सेप की प्रेजिडेंट एडवाइज के लिए बाउन है अगर कुछ भी कहा जाएगा प्रेजिडेंट तो वह प्रेजेंटिन वह आदेश पारित करना हुए यानि कि प्रेजिडेंट पूरी तरीके से अब रबर स्टेंप बन जाते इसम्रिश को वापस किया गया तो ब्रहा– को यह अधिकार दिया गया कि वह एक बार अपनी सलहा को भूस अपनी सलहा को री कंसिडरेशं की लिए भ ambulance सकते हैं बट अगर काविनेट ली कंसिडर्ड एडवाइस को शवक्र cannis कर लिया कि हांची ठीक है तो मेरेट兩 को माननी होगी दूसरा बदलाव इसमें किया गया जो ब्यारे से संस्योधन में नेशनल एमर्जेंसी लाने के लिए एक शब्द का इस्तमाद किया इंटर्नल डिस्टर्मेंट कि अगर कोई अंदूरूनी गड़बर होती है तो ऐसे केस में एमर्जेंसी लगाई जा सकती है परंतु इसको ब गड़बरी किसी भी चीज़ को हम गड़बर बोल सकते हैं यहां इंटर्नल डिस्टर्मेंट डिस्टर्मेंट कोई भी फिर यह अमर्जेंसी को इंपोस कर सकता इसकी जगह पर जो सब्सक्राइब किया आम्द रिंवेजियर कि अगर हत्यार बंद अंदोलन अगर होगा तब और और दो कि अगर्जा पर बखने के लिए रिटर्म रिकमेंडेशन अन्वार में होगdoing डेजल घंसी कि फोन करके णहीं लगा सकती है उसके लिए एक दिर एडिवाईज होनी चाहिए तभी वह लगा जाई राइट टो प्रॉपर्टी को फंदमेन्टल राइट से हटा दिया गया और इसको को लदविगल्न राइट बना दिया गया इसके अलावा यह कह दिया गया कि आर्टिकल बीस और विश और की सस्पेंड नहीं किया सकते किसी gets deep in the case of national नेशनल एमर्जेंसी लागू होने पर भी जो फंडामेंटल राइट है लाइफ और पर्टन लिबर्टी का वो अधिकार लागू रहेगा तो यह चावालिवा सब्सक्राइब चवालिवे संसोधन के बाद बावन्मा संसोधन है 52nd जिसने हमारे देश में दल बद्रू कानूं को लागू किया एंटी डिफेक्शन कानूं को लगने कर आया बावन्मा अमेंडमेंट उसके और इसके जरी से 10th schedule भी इंट्रूश किया गया एक सट्वा अमेंडमेंट जिसके द्वारा हमारी जो वोटिंग एड है वो 21 साल से घटाकर 18 साल कर दी अब जब इसका कारण है यह सट्वा अमें अमेंडमेंट एक्ट जिसने कुछ नई भाषाओं को जैसे कौंकणी मर्नीपुरी और नेपाली भाषा को एट शेडूल में जोड़ा ऐसे ही 87 वे अमेंडमेंट नभी कुछ नए शेडूल भाषाओं को संथाली बोडो योगरी और मैथली भाषा को 87th अमेंडमेंट क्या अबर नाइंटीफ फस्ट अमेंडमेंट एकसे अटेस्टफं ने जो है तो यह नाइंटीफ स्ट आमेंडमेंट है जिसके द्वारा एंटी डिफेक्शन एक्ट वो और मजबूत किया गया ठीक है इसमें ये प्राप्धान बनाया गया कि जो भी दन बद्रू लोग होंगे उनको पब्लिक ऑफिस से डी बार किया जाए वो किसी भी दूसरे पब्लिक ऑफिस पे उनको नुक तो नहीं किया जा सकता रन्य प्राफ़ान आए गए कि किस तरीके से डिफेक्शन को कम किया गया यह तै कि जो मिनिश्टर से नंबर ऑफ जो Κांसिल ओफ मिनिश्टर होती है ने टे स्टेट की या लेजिश्टूलिटि की उसमें 15% से ज्यादा सदस से मेंबर मिनि जालतर लोगों को मिनिस्टर बना देते हैं कुछ भी उठ पठाई मिनिस्ट्री बना के उनको मिनिस्टर का दर्जा दे देते हैं अच्छा यह और भी प्रावधान है कि अगर एक सदस्य को एक पॉलिटिकल पार्टी से डिस्क्वालिफाई कर दिया जाए तो यह सारे प्रावधान अलग अलग प्रावधान रखे गए जिनके द्वारा हमने अपने एंटी डिफेक्शन कानून को और मजबूत किया गया और इसके लिए हमने नाइंटी फर्स्ट अमेंड्मेंट लेकर आए कि बढ़ बढ़ पर यह कुछ और मेजर अमेंड्मेंट्स हैं जैसे यह कुछ को देते हैं जो हर दस साल के लिए इंक्रीज कर देते हैं लेटेस्ट अमेंड्मेंट्स में जो इंपॉर्टंट अमेंड्मेंट हमारे सामने हैं उन में है 101 वह अमेंड्मेंट्ट जिसके द्वारा जी एस्टी और लागू किया गया तो जी एस्टी को लागू करने चो के क्लासेश के जो कमिशन है जो कहने नाशली सब्लक्षिंद्ड जा एक कंटूशन Liz to एक सो तीसरा अमेंट्मेंट ये भी इम्पार्टेंट अमेंडिमेंट है जिसके द्वारा दस परसंट रिजर्वेशन दिंट को दिया गया यह 11 गसुट को बनाया और दो त्यमिक ढाद तो यह एक और आमेंड्मेंट है जो लाघान यह आर्टिकल वाइज है तो जो महत्पूर्ण आर्टिकल है हम इनको कल्की क्लास में पढ़े लेंगे इसके अलावा कुछ और एरियाज है तो लगबग पॉलिटी के हो मैं यहां पर खत्म करूंगा कुछ और एरियाज हैं इनको मैं आइडेंटिफाई कर रहा हूं परन्तु मुझे लगता है कि हम इस पॉलिटी को दो तीन क्लासिज में बाइंड अप कर पाएंगे और उसके बा जोग्रफिक के लिए जोग्रफिक मैं भी नहीं पढ़ा पाऊंगा और मैं दूंड नहीं पाया किसी को देखता हूं अगर जोग्रफिक करेंगे हम इस दिन ब्रेक के बाद एक महिने का ब्रेक लेंगे ठीक है और कब पेपर है आपका जून को तो ऐसा करेंगे कि हम कब करेंगे कि क्या उसके लिए अलग प्लान बनाएंगे ठीक है रिविजन के रिविजन करने पर पहले आप लुग रिवाइज करो अगर आप रिवाइज नहीं करो तो कोई रिवीजन नहीं करूँगा तो कि आप लोग पढ़ते तो हो नहीं याद करते में आपका या अभी सर चे आठ में को एक्जाम है मेरा भी पीस्ट का अच्छे से देखिया हो अल्द बेस्ट पास होना है थैंक यू सर्थ अब्सक्राइब करके फिर ग्लास को इस दिन के लिए ब्रेक देगे फिर फंदर अगर इस बीच में आपको कोई भी चीज की जरूरत दखती है तो आप लोग सना करके मुझे बता सकते हों कि सब्सक्राइब करा दो कोई टॉपिक अगर रहे गया हो तो मुझे बता देना मैं भी एक बार वैसे देख लूँगा करके लिए कोई टॉपिक रहे तो नहीं रह करेंगे और उसके बाद हम संदे से चुटी करेंगे कुछ दिन के लिए इसके बाद री स्टार्ट करेंगे जिविजन क्लासे बट टैट वी सब्जेक्ट वी और प्रप्रेशन ठीक है कितनी तैयारी करके आप आते हो उस पर डिपेंड करेंगा ऐसे नहीं होगा कि आप यह अच्छे से करो उत्राखंड में कौन-कौन जा रहा है पेपर देने तो अगर दीपक जा रहे हैं अगर किसी को साहता चाहिए हो तो उनके साथ जा सकते हैं कि चलिए तो आज की क्लास को फिर मैं खत्म कर रहा हूं किसी का कुई सवाल हो तो पूछ सकता है कि अच्छे एंचेंट हिस्ट्री भी करवाएंगे क्या एंचेंट हिस्ट्री एक सर है मैंने उसे बात की थी पर तुक लोग प्लास ही इस तरीगे से करते हो को याता आज नहीं तो भी मुझे अच्छा नहीं लगा हूं को कहते हूं पता जला मेरे को और आप लोग सबका पार्टिसिपेशिन जरूरी है क्लास सबसे चलेगी कि एनक क्या कोई बादी में कर दूंगा इंशेंट की क्लास करनी है और क्या गरना है बताओ जग्रफी और बस बागित हो गया है जग्रफी रह गया है और अच्छेंट लगए तो थोड़ा सी सेट के लिए हो जादा तो यह सर सी सेट तो थी कोशुश करता हूं इस से बात करता हूं तो यह अपनी अलाव किसी और की अरटी नहीं ले सकता हूं इस बात नहीं लगना तो कि अगर कोई कमिट कर भी दे और बाद में गड़बड कर द अच्छेंट नहीं करेंगे फिल्मी में अपनी तरफ से एक और वर्ड ओफ कॉशन देना चाहता हूं मैं कारता हूं कोशिश सी सेट के लिए कोशिश करता हूं चलो ओके बाया है थैंक यू सर बाए थैंक यू सर बाए थैंक यू सर करता हूं